नामदू अनुक्सली अला रसुली अम्माबाद फाउजु बिल्लाही मिने शुर्टवान गवाजी बिस्विल्दाए वहाँ वहाँ बहुत्टर फाहीमर पलिस्ट का आपको असलाम और अलेकों और अलेकों परकात नहाइटी एहम टॉपिक पे वीडियो बनाने जा रहा हूं आज का टॉपिक बहुत सारे दोस्ते बाद बेने मारे बेटिया बार बार इन बॉक्स में लिखते हैं मैसेडिस करते हैं वाटसअप करते हैं यूट्यूब इस्टाग्राम पेस्बूक और ये एक मैसेज बार बार देते हैं एक बात को बार बार करते हैं कि दाथ में पीला सवलाज जब आते हैं तो सोचा क्यों ना एक ही मजबूरी तोड़कर वीडियोब बना दी जए तो आज की वीडियो बहुत ही इमपॉर्टन होने जा रही है बहुत इमपॉर्टन टिप्स देने जा रहा है और मैं नहीं कहूंगा आपको क्या आपने हमारी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना है या इन नुस्खाइजात को आगे किसी को बताने है ये इसलिए नहीं कहूंगा क्योंकि जब आप ये खुद अमल कर लें और आपको लगे कि ये फायदे बन रहा है तो डाफि ये नुस्खाइजाद और ये रेमेडी और ये ट्रिट्मेंट शेयर करेंगे तो जब आप शेयर करेंगे तो बो भी आपको दुआएं देंगे और उमते मौमदिया ही नहीं अल्ला के बंदों की वसल्मान भाईयों की और तमाम इंसानियत की बलाई के लिए आप जब इस आपको लोगों को बताएंगे जब आपको खुच फायदा होगा तो इंशालला इसकी बात ही चोड़ों की आपको शुरू करते हैं सबसे पहले तो आपने ये देखना है क्या आप कोई चीज चबाते तो नहीं रहता है और एक्सेपन और पहन मोमे लेके कोई मैटल की चीज लेके कोई चाबी लेके कोई कीचेन लेके आप चबाते तो नहीं रहता है ये आपको लेखना होगा क्योंकर इससे आपके तांतों की कुडिंग खराब हो जाती है आपके तांतों की कुडिंग खराब हो जाती है आपके तांतों की कुडिंग खराब हो जाती है इनमें जो स अच्छा जी, अब आजाते हैं, अब आप ने ये देख लिया, आप मेटल की चीज तो नहीं चबा रहे हैं, आप पोई प्लासिक तो नहीं चबा रहे हैं, आप नाखुन तो नहीं चबा रहे हैं, आप कोई भी साथी पैन तो नहीं चबा रहे हैं, कोई भी चीज नहीं चबा बाक सब अब देमिर शादी है, मैं क्या करूंग, क्या मैं गिस्वालू नई जनाव। कि अन्यता लेने कोटिंग बनाएं यह ऐक फ्र कबना भादाफ प surveillance अ कर वहाना ठीक है सबसे पहले तो है यह थार्व प्र आपने क्या कर लेना है आपने खरने का सोडा ले लेना ःव जि आ आप खाने का सोडा लेनिए या ले लेंगे, कोई भी मर्द या खावतीन दोनों के लिए एकसा मुफीद, खाने का सोड़ा चोगा उसके उपर, खाने का सोड़ा चिड़केंगे, और उसके उपर क्वार्टर लीमू, अच्छा लीमू तो अभी बड़े बड़े लीमू आने लगे हैं, वई, क्योंगे आ इतने साइस का स्टंडर साइस का लीमू होता है आदे से आदा, चार हिसे करें और हिससे अपने उसमेते हैं के सोड़े के ओपर जो टूट बच पर आपने चड़का था उसके उपर च्ड़का था उसका रस और फोरन क्योंकि उसमें बहल बनने लगेंगे उसमें जागाने यह पने पांच मिनट तक अपने दाटों को रगड़ना है अगले पांच मिनट बात तीद बर्ष को पानी से साफ कर लेना है भी आपका 90% दाटों में चमक का मसला हल हो जाएगा पिलार दबे वाइड दबे प्राउन दबे पान के दबे इसके दबे उसके दबे सब खतम हो ज अगले लीमू का रोज़ाना इस्तमाल बहतर नहीं है लीमू का रोज़ाना इस्तमाल बहतर नहीं है तो आपने लीमू सिर्फ एक दिन इस्तमाल करना जादा हो तीजिए में में चार बार इनफ लाइफ टाइम यकीम कीजिए आपके दान बहुत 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 हो जाएगा फैमिली के साथ आज हमारी बेटी फात्वा की बड़े है और हम आए वे हैं ड्रीम वर्ड मगर हम आज भी आपके खिदमत का काम कर रहे हैं क्योंकि फिर मुकर नहीं मिल पाता चले जी दूसरा नौट नौट फरमा लीजी अब मरीज ये कहता है मरीज कहता है कि मेरे दाथ हिल रहे हैं मसूडों में खून आ रहा हैं इंफेक्शन हो रहे हैं मुं में बजबू आ रही हैं गलत की सड़न की उसके लिए क्या करना है जनाब उसक्रोसरा बहुत ही असान है आपको बता रहे थे सबसे पहले तो आप ने तित बरश करने हैं लाजमी करने है और एक और भी हाट मैं आपको बता दो कि आपने लाहोरी नमक पिंक सॉल्ड एना है समंधरी नमक नहीं लेना है सर्सों का तेल लेवे, पीनी सर्सों के अंदर नमक मिलाके हलका सा करम कर ले उस चमबच को और उसको आपने प्रिटी बिर्श पे लगाया और दात साफ के लिए राज सोने से बहले और सुबा नहार मौ फास्टिंग में दो टाइम आपने दात लाजमी साफ कर ले अपने तीन क्या करेंगे पिंग सॉल्ट और क्या करेंगे आप सर्सुकथे तोनों हम बजल लेके एक चमच को चुदे पे गरब कर लेंगे अलका गरब करके तीर पर लगाए के आप दास साफ कर ले आपके तीन उ चारों मसायल दातों के ठीक हो जाएगा अब इंफेक्शन के हम सिरिफ तो इस अगर आप कोई भी तूट पहँ इस्तमाल कर रहे हैं यही तरीका इस्तमाल कर रहे हैं आप नहीं पार एक चुटकी खड़के निये तूट परश्वत और आप नहीं आर्मो राज राज वक्ते वक्ते एक अफ़ते कर लें प्रिजर तो पहले दिन आजाएगा एक अफ अच्छा एक और नुसखा बता देता हूँ दातों को चमकाने का भी उसके इंफेक्शन से बचने का भी मूमें बदूर से बचने का भी आपने लॉंग एक चुटकी आपने डारचीनी एक चुटकी पारिक पिसी मोता दाना नाओ नुपसान करेगा किसी भी तूट पे या पिंक सॉल्ट सरसू के तेल मिले पे जो तूपस पे लगाया उस पे छड़कना है और सुबह नहार मुरा सोते वे तिल परश करने यकीन करें दूआएं देंगे दूआएं देंगे आज आज आपकी तमाम दातों के मसाइल हल होने जा रहे हैं तमाम चीज़ें आपको बता पाइदा हो तो आपने दूआओं में क्या रखना है डौकर फाहिं को याद रखना है क्या दूआ करने इमान पर खात्मा और इसी तरह डौकर फाहिं में ख़र्ट करता रहे हैं जजाकल्ला कसीरा जजाकल्ला उमीरे वीडियो पसंदा आई हो फाइदा उठाएं तुछ लाँ लेम